आपकोनिक आप्रूल ये जो रूल है ये एलकीन्स में आपके एडिशन रिएक्शन्स जो होती है येडिशन रियक्शन्स उसके बाद होगे हैं जिसे आपके पास माल लीजे कोई स्मेट्रिकल एलकीन है तो जो आपकी स्मेट्रिकल एलकीन है उसमें आप नोरिन एट करते हैं तो आपको किसी रूल की जबजनी आप जैसे फ्रॉपीन है इसके साथ आपने क्लोरिन का अटेश्मेंट करना है तो आपका जो है इस तरीके से आप अटेश कर सकते हैं लेकिन यह दि आपको जो है इस पर भी है तो इन तीनों केसिसमें आप देख रहे थे कि यह जो पहले वाला एक्जामपल था इसमें हमारे पास जो थी सिमेट्रिकल एलकीन थी और सिमेट्रिकल एलकीन ठीकर और सिमेट्रिकल ही आपका अटैकिन रिजन था यहां पर अंसिमेट्रिकल एलकीन थी और आपका सिमेक्टिकल अटैकिन विजेंट था यहां पर आपका सिमेक्टिकल अलगी थी अंसिमेक्टिकल अटैकिन रिजेंट था तो आपको जो है chemical reaction मनाने में कोई दिक्कत नहीं लेकिन यदि ये दोनों ही unsymmetrical हो जैसे प्रॉपीन की हम HCL से reaction करा हैं तो आपके क्या product possible हो सकते हैं ठीक है नहीं? जैसे इसके साथ आपने HCL लिया तो ये आपकी unsymmetrical एलकीन है और इसके साथ ये आपका unsymmetrical reagent है तो इनका addition किस करी दिस हो गए? तो इनके addition में हमने पाया कि आपका जो है दो आपके product बनी है एक आपका ये बना और दूसरा आपका ये बना इस वन इस 2-Cloropane इस वन इस 1-Cloropane 2-Cloropane जो है वो major product बना और ये जो है आपका minor product बना ठीक है तो इसके बारे में मारकोनिक आपने एक rule दिया था कि इस तरह के एक electrophilic addition reactions में तो आपका जो unsymmetrical alkenes का addition है इसके बारे में मारकोनिक आपने rule दिया कि जो attacking region का positive part है that goes on that position where hydrogen atoms are move जहाँ पर hydrogen atoms जाना है वहाँ पर positive part जाना है जैसे HCL है तो HCL में आपका positive part H होगा और ये negative part होगा तो positive part आपका उस तरफ जाएगा जहाँ hydrogen जाना है और negative part वहाँ जाएगा जहाँ hydrogen atom कम है तो आपका जो है यहाँ पर richer become richer आपका जो रिचर है वो ज्यादा रिचर होता जाएगा तो मार्कोनिक आफ ने ओरिजिनली आपका एलकीन्स के एलक्रोफिलिक एडिशन के केस में यह रूल दिया था यह रूल अपनी लिमिटेशन से इसकी भी इसकी लिमिटेशन क्यों है उसके लिए हमारे को उसकी मेकेनिस्म समझनी पड़ेगी कि वह कहाँ यह वाइल रिट हो जा रहा रहा है यहीं मेजर प्रडट्रक्ट क्यों बना यही मैडिनर प्रडट्रक्ट बना जिसको अवी हम आगे धिसकस करेंगे कि आपका मार्कोनी काफ रूल है कुछी टीशन में फॉलो होता फॉर्स्ट एल्कीन शेट भी 뒤에 आपकी आपकी सिमेट्रिकल नहीं है तो आपका महागो इसके साथ हम HCR की रेक्षिन करें तो महरको निगाफ रूलपूद इस इंग पर फॉलोप भौगा लेकिन को आपका करदेख bounds पर ग्रूपश ल रहा है तो आपका ठीक है यह दिए फिनाइल गुरूप नहीं आ रहा है तो यह दिए एक भी पोजिशन पर तो आपका मार्कोनी काफ रूल फॉल नहीं होगा जैसे यह जो कंपाउंड है इसमें दोनों पोजिशन पर फिनाइल रिंग आ रहा है तो एरोमेटिक है तो आपका जो मिठाइल वागा गुरूप है यह कार्पो का टायन को मोर स्टेवल बना देगा विद प्लसाइफेक्ट एंड हाइपर लेकिन यहां पर सिर्फ एक फिनाइल रिंग आ रहा है तो रेजोनेंस इफेक्ट डॉमिनेट कर दागा जिसकी वजह से यहां पर मार्को निकाफ रूल फॉलो होगा वरना नहीं हो ठीक है तो इन बातों को पॉइंट में ध्यान में रखते हुए हमें प्रॉडक्ट बनाना है और इसकी मेकेनिजम को हम डिसकस करेंगे इसकी मेकेनिजम में आपका कार्बो केटाइन बनता है और उसकी स्टेबिलिटी के बेसिस प प्रॉडक्ट में तो इस तरीके की रेक्शन को हम बोलते हैं रिजियो सेलेक्टिव से तुम के दो लिखे प्रेस अजो सक्षेटिया आपका जो है की है जैसे आपके इन आपकी बिश最 बद्द कर आर्हना है कि मौलेकुल का पोजेटिव पार्ट कौन सा तो आपका यहां इंपर दो बनेंगे नप्रेट्री बॉंस एएंच-क और bond OX bond CH2C यह आपका यहाँ पर major product बनेगा और इसका हम उल्टा कर दें तो वह आपका minor product बनेगा ठीक है और इसी तरीके से यहाँ पर तो इसका major product बनेगा वो CS2 bond C bond VR C6 X5 bond CS3 यहाँ अब जो है आपका इसमें भी CS3 C, CS3 bond का BR bond CS2 bond CS3 यह तीमें ही आपके major products इन reactions में बनेगे किसी भी chemical reaction में हमारे को उसकी mechanism को समझना बहुत जरूरी होता है क्योंकि उसी के basis पर हम लोग समझ पाएने कि भई जो rules violate कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं किस conditions में कर रहे हैं और आगे क्या उसमें सखी rule हो सकता है तो जैसे मार्कोनिक आप उसमें प्रॉपीन की mechanism देखें यह आपको प्रॉपीन था इसके पास है आता है तो इसमें आपकी दो possibilities होती है एक तो यह होती है कि भई जो जो बांडिंग एलेक्ट्रॉन के रहे हैं वो यह ले ले ठीक है और एक पॉजिटिक यहां अटेक कर जाए दूसरा बांडिंग का एलेक्ट्रॉन यहां यह ले ले और आपका यह में पुटक बन जाए तो यह आपका सेकेंट्री कार्वोकेटाइन है और यह प्राइमरी कार्वोकेटाइन है तो इनमें stability किसकी ज्यादा होगी तो हम देखते हैं कि इसकी stability ज्यादा होती है और इसकी stability less होती है और आयन के case में जो आयन जितना ज्यादा stable होगा उसकी reactivity जैसे यह आपकी chemical reaction है तो इसमें हमारे को products के बारे में बताना है तो इसमें आपके products क्या बनेंगी तो आपको आपको क्याइन की stability के बारे में सोचना है तो इसमें दो कार्व क्याइन पॉसिबिल है आपके c6 h5 ch positive bond ch bond ch3 bond ch3 plus यह वाला कार्व क्याइन पॉसिबिल है कि इस तरी कि इन दौनों कार्व के टाइन में से stability किसकी ज्यादा होगी तो इस इन दौनों कार्व के टाइन में से कि आपकी stability फर्स्ट और इस कार्व के टाइन भी ज्यादा होती है क्यों क्योंकि यहां पर जो है aromatic city काम करती है resonance काम करती है यहां पर सिर्विये टर्श लिए और हमेशा द्यान रखिए कि aromatic character and resonance जो होती है वो मोल आपका effect करती है आई रूप के मुकाबले तो यह आपका मोल स्टेबल है लेस्टेबल है तो आपका जो मेजर प्रॉट्ट वालेगा ते इसका बनेगा यहे आपका मेजर प्रॉट प्रॉट्ट वाले प्रॉट्ट जोचल्ट एक्ॉट्ट दनेग सेटर्वाफॉट वहाँ औरिया क्गा इसका है प्रॉट्टेबलों कि आपका है लोग नहbench है प्रोड़क्ट बनेगा यह आपका माइनर प्रोड़क्ट जिसे आपकी यह एक्रेमिकल एक्षन है आप जानते हैं कि मारकोनी काफ रूल में जो है आपका कार्ब कटायन बन्ता है तो कार्ब कटायन में आपको रियरेंजमेंट की पॉसिबिलिटी को ध्यान देख रहें कार्ब कटायन की रियरेंजमेंट की पॉसिबिल जो आप कार्ब कटायन के रियरेंजमेंट से अच्छे तरीके से जानते हैं तो जब इसमें आप देखें तो आपका कार्बो के टाइन मों स्टेवल वन ये बनेगा तो इस कार्बो के टाइन में आपका रीरेजमेंट होकर यह आपका यहां पर शेक्टर जाता है और यह कार्बो के टाइन मनता है यह आपका सेकेंटरी कार्बो के टाइन है और यह तर्शी कार्बो के टाइन है तो इसकी स्टेवलिटी बहुर होती है और इसकी स्टेवलिटी लेश होती है तो कार्बो के टाइन में आपका रीरेजमेंट हमेशा ही पॉस्टमिल रहता है और यह जो आगे फिर क्लॉराइट से रेक्टर के यह पॉड़क्त देता है जो कि आपका मेजर पॉड़क्त होता है और यह जो है आपका आगे कमाई दर्गे से जो पॉड़क्त देता है वो आपका माइनर पॉड़क्त होता है यह आपका जो है माइनर प्रोड़क्त बनता है इस केमिकल रियक्शन में कि यह जो कुश्चन था आपका आईटी में था 1998 में की रियक्शन आफ दिस वन कंपाउंड विद एच्बिया क्या बनेगा तो इसमें यह आप देखें कि आपका जो यह इस यह त्री सी एच डबल वांड सी एच तो यह जो इसका रेजुनाइस एफेक्ट है यह जिहां पर जो कार्गोगेटाइन बनेगा उसकी स्टेबिटी गो उपड़ा तो आपका जो है यह जब ज्यादा स्टेबल होगा तो आपका एलेक्ट्रान पियर यहां पर शिप्त करेगा यह आपका इसका उटाउटा उता यह कार्गोगेटाइन यहां पर बनता वो लेस्स्टेबल हो तो आपका एचाइन्स की प्रिजन्स में यह कंपाउंड बनेगा तो पर आपका इससे ग्रुमाइड आपका रिगट करेगा तो यह आपका प्रोड़क्ट बनेगा आपका यह कुश्चन आई टी नाइटी और टूथाउजन्स में आया था कि इन्होंने केमिटल एक्शन से क्या प्रोड़क्ट बनेगा तो इसमें आपका एनो जो है वो नेगिटिव पार्ट है और चीह पॉजिटिव पाइन क्योंकि यह फिर में देटिव पार्ट आपका बहुए वहां जाएगा आपके ज्यादा होंगे तो इसका और इसलिए बने जाए तो औरकनिक में बिल्कुल इजी टी कोश्चन आते हैं, असान कोश्चन